ICC has announced the FTP future tour programs from 2024 to 2031 जी हाँ ICC ने International Cricket Council ने 2024 से 2031 तक का future tour program मतलब complete schedule की कौन से कौन से ICC की tournament होने वाले है इन 6-7 सालों में सब बताया 2020 World Cup कब होगा Cricket World Cup कब होगा और एक और नया tournament भी बताया जो पूराना है वो वापिस भी लाया और नए teams भी introduce किये सब कुछ बताऊंगा इस वीडियो में This is your host Summer Joshi from the sporty podcast Let's go तो इस वीडियो को तीन पार्ट में डिवाइड करेंगे पहले मैं बताऊंगा की tournaments कौन से कौन से होंगे और किस थरा होंगे दूसरा हम tournament के format के बारे में discuss करेंगी कितने team होंगे किस थ्रा केला जाएगा और वीडियो के आखरी पार्ट में हम discuss करेंगे कौन से साल में कौन सा tournament और कितने tournament होंगे और यह वाले वीडियो में हम discuss करेंगे मैंस Cricket के बारे में वो में शोर under 19 वाला भी schedule है फर्स्ट इस T20 वर्ल कप, सेकंड इस 50 ओवर्ल कप, थर्ड इस दे चैंपियन्स ट्रोफी और फॉर्ट इस दे वर्ल टेस्ट चैंपियन्शिप जिसका पहला फाइनल अभी थोड़े दिन में ही आने वाला है इंडिया और न्यूजिलेंड के बीच में तो 2020 वर्ल कप होगा 20 टीम्स के साथ, 50 ओवर्ल कप होगा 14 टीम के साथ, चैंपियन्स ट्रोफी होगा 8 टीम के साथ और वर्ल टेस्ट चैंपियन्शिप जो पूरा साल खेला जाता है और उसके होम और अवे मैचेस के पॉइंट के हिसाब से फाइनल के दो टीम टॉप टॉप यहसी केलता है, तो यह सारे टूर्नमेंट है यह चार में टूर्नमेंट है जो अगले सांथ सालों में में बी सी सी अरानाउंस किया है, शो तो इसका format सबसे पहले Champions Trophy का डिसकेस कर लेता है इजी सा है दो ग्रूप है चार लोगों का तो इजी है और समी फाइनल और फाइनल नॉक आउट टूर्नमेंट होता है हार गए घर पे तो यह हो गया Champions Trophy फिर आते है 2020 World Cup पे 2020 World Cup और 50 World Cup में ICC International Cricket Council ने टीम्स को आड़ किया है ज्यादा Nations को इंकुलूड किया है कि क्रिकेट और पहुंच है दुनिया भर के स्पोर्ट्स में तो उस हिसाब से 20 टीम खेलेंगी चार गुरूप हो गे पांच टीम के और हर गुरुप के दो लोग क्वालिफाइव होंगे जो टीम्स क्वालिफाइव होंगे और फिर सूपर 8 और फिर फिर तौप 4 होगा और 50 ओर 15 होगा टीम्स कर दिया गया है जैसे 2019 वह बासे 2015 में हुआ था ऐसे नहीं होगा होगा कि विव्ट्य और World Cup होगा 2003 वाले format में अगर आपने देखा होगा तो आपको याद होगा जरूर पर मैं बता देता हूं एक और पार जिनको नहीं तो यह था फॉर्माट जो आई सीची ने सेट किया है 50 वर्लकप टीट्वेंटी वर्लकप और चैंपियन्स टोफी के लिए तो अभी मैं आपको बताऊंगा 2024 से 2031 तक साल बाय साल कौनसे टूर्नमेंट होने वाला है और इस साल कौनसा टूर्नमेंट होगा तो 2024 2024 से स्टार्ट करते है 2024 को T20 वर्लकप होगा वो एक ही टूर्नमेंट है फिर 2025 को चैंपियन्स टोफी होगा और वर्ल्टेश चैंपियन्शिप का फाइनल होगा दो फिर 2026 को T20 वर्लकप होगा 2027 को क्रिकेट वर्लकप और वर्ल्टेश चैंपियन्शिप का फाइनल होगा 2028 को T20 का World Cup होगा 2029 को Champions Trophy और World Test Championship का Final होगा 2030 को T20 World Cup होगा और 2031 को World Cup होगा 50 Overs वाला Cricket World Cup और World Test Championship का Final होगा तो यह था schedule year by year तो इसमें conclusion क्या आता है हर दो साल को T20 World Cup और World Test Championship का Final होगा हर 4 साल को 50 Overs का Final होगा तो यह था conclusion यह था ICC का schedule और इसमें एक और interesting बात यह आती है कि इस बार से ICC ने हर साल एक Major Cricket Tournament रखा है और T20 World Cup का भी जैसे franchise ही format होता है उस तरह तो नहीं पर टीम बड़ा के पूरा दो महिना Cricket T20 World Cup चलेगा तो Broadcasting Rights वाला auction अभी जल्दी होगा अभी फिलाल तो Star Sports के पास है पूरा ICC का Broadcasting Right पर अभी वापिस बड़ा auction होगा काफी बीडिंग होगा और काफी पैसे खर्च होंगे काफी पैसे देने पड़ेंगा ICC को सारे Bragging Rights के लिए तो आपके इस ताप से क्या होगा comment section में बताईए thank you for listening to this video and watching this this is your host Samar Joshi signing off from the sporty podcast